Next question, if x into sine a plus y plus sine a into cos a plus y equals to आपके पास दिया हुआ है zero, then we have to prove that dy over dx जो आपके पास आएगा वो आना चाहिए आपके पास sine square a plus y and then divided by sine a. Okay, so आपको पता है dy over dx आपको मिल सकता है इस फंक्शन से अगर आप इस फंक्शन को डिफरेंशिएट कर दे विद रिस्पेक्ट टू x तब। ओके, एक और चीज़ माइंड में रखिएगा, इस सवाल को सॉल्व करने के आपके पास दो तरीके हैं। एक तरीका नॉर्मल तरीका होगा, अगर आप इस सवाल को पहली बार देखते तो जो स्टेप्स मैं अभी फॉलो करने वाला हूँ आप में से बहुत सारे लोग इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हैं। ओके, लेकिन हमारे पास एक और तरीका है इस सवाल को सॉल्व करने का जो आपके टाइम को काफ़ी हद तक बचा देगा। ओके, सो देखिए अभी आपके पास जो पहला तरीका है उसको एक बार एनालाइज कीजिए। सो आप यहाँ पे इस फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पे differentiating both sides with respect to what x variable. Okay, so देखिए आपके पास क्या ऑब्टेन होगा। सो आपने मेनली इस पार्ट को भी यहाँ पे डिफ्रेंशिएट किया है डी बाई डी एक्स लगा के, एंड then इस पार्ट को भी आपने डिफ्रेंशिएट किया है डी बाई डी एक्स लगा के। ओके, नाउ यहाँ पे आपका d by d x distribute हो जाएगा इस फंक्शन के भी साथ एंड इस फंक्शन के भी साथ। ओके, सो मैं ये वाला स्टेप्स लिख रहा हूँ आपके सामने। ये हो जाएगा आपके पास d by d x of what x into sine a plus y and then plus में d by d x of sine a into cos a plus y, all right, and then equals to में आपके पास लिखा हुआ है d by d x of, यहाँ हो जाएगा आपके पास simply zero. Okay, all right, now आपको पता है कि यहाँ पे आपका अप्लाई हो जाएगा प्रोडक्ट रूल बिकॉज x एक फंक्शन है and sine a plus y भी आपके पास एक फंक्शन है। ओके, सो यहाँ पे आपका अप्लाई होगा प्रोडक्ट रूल जो आपसे बोलेगा फर्स्ट का डिफरेंशिएशन आपका हो जाएगा one and then sine of a plus y आपके पास रहेगा as it is plus x आपके पास रहेगा as it is and sine of a plus y का डिफरेंशिएशन के लिए पहले आपको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा साइन को, तो साइन का डिफरेंशिएशन आपके पास होता है कॉस, एंगल था आपके पास ए प्लस वाई एंड आप लोगों को अब इस ए प्लस वाई को भी डिफरेंशिएट करना पड़ेगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो d by d x of a आपके पास हो जाएगा zero and d by d x of y आपके पास हो जाएगा d y over d x. Okay, plus sine a आपके पास होगा कांस्टेंट तो वो डिफरेंशिएशन से बाहर आ जाएगा, सो ये हो जाएगा आपके पास sine a as it is multiplied by cos का डिफरेंशिएशन आपके पास होता है माइनस में साइन, जो एंगल लिखा है वो एंगल एज इट इज़, और आप लोगों को इस एंगल को भी डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, तो ए का डिफरेंशिएशन आपका हो जाएगा ज़ीरो, वाई का डिफरेंशिएशन आपका हो जाएगा d y over d x. Okay, and equals to में आपके पास क्या आने वाला है, तो वो आने वाला है आपके पास d by d x of zero is again zero. Okay, now जहाँ जहाँ भी आपके पास d y over d x है उसको आपको एक साथ करना है। Okay, so d y over d x आपको दिख रहा है एक बार यहाँ पे and d y over d x दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पे भी। ओके, उससे पहले देखिए माइनस साइन को क्यों ना हम यहाँ भेज दें और इसको बना दें हम लोग नेगेटिव। ओके, सो देखिए आपके पास क्या चीज़ ऑब्टेन होके आएगी, ये हो जाएगा आपके पास sine of a plus y and then plus में मान लीजिए मैंने d y over d x ले लिया कॉमन यहाँ से भी and d y over d x ले लिया कॉमन यहाँ से भी। देखिए आपके पास क्या आएगा, so d y over d x आ गया कॉमन, यहाँ बचेगा आपके पास x times of cos A plus y and then minus में sine A times of sine A plus y again, okay, and then equals to में आपके पास है zero. Now d y over d x को फाइंड करने के लिए आपको इसको करना पड़ेगा सेपरेट, तो आपने इस पूरी पूरी टर्म को भेज दिया दूसरी साइड। सो ये हो जाएगा आपके पास d y over d x equals to, ये टर्म वहाँ जाके बन जाएगी माइनस की, सो ये हो जाएगा आपके पास माइनस में sine A plus y and ये पूरी चीज़ आ जाएगी इसके डिनोमिनेटर में। ओके, सो ये हो जाएगा आपके पास x times of cos A plus y minus में sine A and then multiplied by sine A plus y. Okay, now ध्यान से देखिए आपको क्या चीज़ प्रूव करनी थी और आपके पास क्या चीज़ आई। तो आपको प्रूव करना था sine square A plus y upon में साइन ए ओनली। यहाँ पे आपके पास एक बार तो साइन ए प्लस वाई आ गया, लेकिन नीचे आपके पास साइन ए नहीं आया पूरा पूरा। ओके, सो आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ और सिंप्लीफिकेशंस करनी पड़ सकती हैं। ऑल राइट, तो देखिए आपके पास कि आप लोग कैसे करके इस पूरी पूरी एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करके सिर्फ साइन ए में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके, सो इसका राज छुपा हुआ है आपके पास इस इक्वेशन के अंदर। देखिए आपके पास क्या क्या चीज़ें गिवन है यहाँ पे। सो आपके पास मेनली गिवन है x times of sine A plus y plus में sine and then we can say a sine A into cos A plus y equals to आपके पास ज़ीरो है। मान लीजिए मुझे इस एक्स की वैल्यू चाहिए, देन आपको ये पूरी चीज़ भेजनी पड़ेगी उस साइड, तो ये हो जाएगा आपके पास माइनस में, वहाँ जाने के बाद बन जाएगा नेगेटिव में। ओके, सो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, यहाँ हो जाएगा माइनस इक्वल्स टू हो जाएगा ये पूरा माइनस में, और एक्स इक्वल्स टू जो आपके पास हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस का साइन ए इंटू में cos A plus y and then divided by आपके पास ये हो जाएगा simply sine A plus y. अब क्यों ना हम इस एक्स वाली चीज़ को मान लें फर्स्ट इक्वेशन, बिकॉज हमने कुछ और नहीं माना यहाँ पे, एंड देन इस एक्स की वैल्यू को हम लोग पुट कर दें इस d y over d x में यहाँ पे। ओके, आप चाहे तो कुछ भी निकाल सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ से साइन ए की वैल्यू निकाल सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ से कॉस ए प्लस वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ से साइन ए प्लस वाई की वैल्यू निकाल सकते हैं, बिकॉज आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ सिंप्लीफिकेशन ही तो करनी है। ओके, नाउ देखिए d y over d x जो आपके पास ऑब्टेन होके आएगा वो आएगा आपके पास माइनस का sine and then A plus y divided by x की पूरी पूरी वैल्यू आप पुट करें यहाँ पे। सो एक्स की वैल्यू थी आपके पास माइनस में sine A and then cos A plus y, आप लिख सकते हैं माइनस में व्हाट, माइनस में साइन ए and then cos A plus y divided by आपके पास था यहाँ पे शायद साइन ए प्लस वाई, इसको हम एक बार चेक कर लेते हैं। ओके, सो आपके पास यहाँ है sine A plus Y, okay, and then multiplied by आपके पास यहाँ पहले से लिखा हुआ था कॉस ए प्लस वाई, तो इंटू में लगा दिया आपने cos A plus Y and minus में what sine A into sine A plus Y. Okay, now अगर आप लेंगे इसका एलसीएम तो एलसीएम में ये आ जाएगा पूरा पूरा इसके नीचे और यहाँ लग जाएगा मल्टीप्लाई हो गया, इसका मतलब यहाँ बन जाएगा स्क्वायर, इसको आप भेज सकते हैं ऊपर भी। Okay, so d y over d x जो आपके पास आएगा वो आ जाएगा आपके पास माइनस साइन था as it is, sine A plus y and then sine A plus y multiply हो जाएंगे तो ये हो जाएगा आपके पास sine square A plus y divided by यहाँ पे आपके पास आएगा माइनस में साइन ए एंड देन ये हो जाएगा आपके पास cos square A plus y, okay, and then again minus में साइन ए एंड यहाँ पे आपके पास है sine square A plus y. Alright, now देखिए ध्यान से, आपके पास यहाँ हो जाएगा माइनस का sine square A plus y divided by, आप एक काम करें दोनों टर्म्स में आपके पास माइनस का साइन ए है तो आपने माइनस का साइन ए ले लिया कॉमन, अंदर आपके पास बचेगा cos square A plus y plus sine square what A plus y. Okay, now देखिए आपको पता है कॉस स्क्वायर में कोई थीटा है एंड साइन स्क्वायर में वही सेम थीटा है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपके पास वन, माइनस से यहाँ पे माइनस भी कैंसिल आउट हो सकता है। सो आपके पास d y over d x जो ऑब्टेन होके आएगा वो आपके पास हो जाएगा sine square A plus y and then divided by only sine A. और ध्यान से देखिए यही चीज़ आपको यहाँ पे प्रूफ भी करनी थी। ओके, सो आप लिख सकते हैं यहाँ पे हेंस प्रूव्ड। ओके, सो ये तरीका है हमारे पास इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, अगर आप इस सवाल को फर्स्ट टाइम देखेंगे तब के लिए। ओके, नाउ मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि आप लोग कैसे इस सवाल को एक अलग अप्रोच से अटेम्प्ट कर सकते हैं। Okay, so I will suggest कि इसको आप लोग पहले एनालाइज कर लें। ओके।